राजस्थान में सियासी संकट थमने का नाम नहीं ले रहा है। सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच की सियासी जंग अब दिल्ली तक जिस तरह से पहुँची है, अब दिल्ली में कुछ अहम फैसले लिए जा सकते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun khadge जल्द से जल्द इस मामले पर, इस विवाद पर अहम फैसला सुना सकते हैं। लेकिन दूसरी ही तरफ देखा जाए तो पायलट समर्थकों ने खुलकर अपनी बात रखी है। दरअसल सचिन पायलट ने 15 मई के दिन अल्टीमेटम दे दिया अपनी ही सरकार को, गहलोत सरकार को, कि अगर उनकी मांगे पूरी नहीं की गई तो वह आंदोलन करेंगे राज्य भर में। ऐसे में देखा जाए तो सचिन पायलट के समर्थकों ने खुलकर अपनी बात रखी है और उनका कहना साफ तौर पर यह रहा है कि सचिन पायलट के द्वारा कोई भी पार्टी हाईकमान को अल्टीमेटम नहीं दिया गया है। आखिरकार पायलट क्या चाहते हैं, उन्होंने इस बात का खुलासा कर दिया है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9news. दरअसल आपको बता दें कि कांग्रेस से विधायक harish chaudhary ने डंके की चोट पर अपनी बात रखी है। उनका कहना साफ तौर पर रहा है, पंजाब के राज्य प्रमुख हैं harish chaudhary, वह कहते हैं कि सचिन पायलट ने पार्टी को कोई अल्टीमेटम नहीं दिया, बल्कि वह पार्टी से बात करना चाहते हैं, हल निकालना चाहते हैं। असल में सचिन पायलट ये चाहते हैं कि जनता और राज्य सरकार के बीच एक पुल बने और वह पुल बनाना चाहते हैं जिससे कि सचिन पायलट ने पार्टी को कोई अल्टीमेटम नहीं दिया है, लेकिन उन्होंने सरकार से बात करने की कोशिश की है। कोई भी नेता जो सरकार या किसी और से बात कर रहा है उसे योग्यता के आधार पर सुनने या हल करने की जरूरत है। मुझे उम्मीद है कि सरकार समाधान निकालेगी। उनका कहना रहा अल्टीमेटम को लेकर कि गहलोत सरकार को उन्होंने चेतावनी दी, अगर इस महीने उनकी मांगें नहीं मानी गई तो वह प्रदेश भर में आंदोलन करेंगे। पेपर लीक के मुद्दे को लेकर उनका कहना रहा कि विधानसभा और विधानसभा के बाहर इस मुद्दे पर उनका हमेशा स्पष्ट रुख रहा है, किसी भी कीमत पर छात्रों के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए, राजस्थान के युवाओं के साथ कोई अन्याय नहीं होना चाहिए। वर्तमान में देश में सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है, हमें इसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। और उनका कहना रहा आरपीएससी का पुनर्गठन करने को लेकर कि शिक्षाविदों को लगाने के फैसले का समर्थन उन्होंने किया और दावा किया कि राजस्थान सरकार और कांग्रेस पार्टी भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति अपना रही है और जो भी भ्रष्टाचार में शामिल है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाती है। तो harish chaudhary का साफ तौर पर कहना रहा है कि राजस्थान की सरकार ऐसे तमाम अहम फैसले लेती है। अगर सचिन पायलट ने जो मांग की है तो उसमें कोई बुराई नहीं है, वह तो यहाँ पर पार्टी का ही फायदा चाहते हैं। अगर यहाँ पर गहलोत सरकार जनता से रूबरू होगी, जनता से जमीनी स्तर पर जुड़ेगी, तो जाहिर सी बात है राजस्थान के विधानसभा चुनाव में उन्हें पूरा पूरा फायदा मिल सकता है। अब देखते हैं कि वाकई में सचिन पायलट इस बात को बखूबी समझा पाएंगे पार्टी हाईकमान को। दिल्ली में जो बैठक होने जा रही है उस बैठक में तमाम दिग्गज नेता शामिल होंगे। सचिन पायलट, अशोक गहलोत, गोविंद सिंह डोटासरा, प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा भी और साथ ही साथ सीपी जोशी को लेकर भी यहां पर दावे किए जा रहे हैं। अब देखते हैं कि सचिन सचिन पायलट की ये मांग पूरी होती है या फिर नहीं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9news.